हेलो दोस्तों दोस्तों आज के क्लास में हम लोग देखेंगे top GK question in Hindi. दोस्तों GK जीएस का क्वेश्चन होगा जो कि हिंदी पैटर्न पर। आज के इस क्लास में हम लोग टोटल तीस सवाल देखेंगे, जिसका आपको मैं क्वेश्चन पढ़ूँगा, आपको उसका जवाब देना है। जब मैं तीस क्वेश्चन कवर कर लूँगा तो तब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँगे कि आप तीस क्वेश्चन में से कितने का आंसर दे पाए हैं। यदि आप बीस का आंसर दे पा रहे हैं तो समझ लीजिए आपका GK बेस्ट है, नहीं तो आप ये मान के चलिए कि टाइम पास कर रहे हैं, अभी और आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। तो चलिए चलते हैं, पहले मैं क्वेश्चन डिस्कस करूँगा, फिर तीस क्वेश्चन कवर करने के बाद मैं फिर इस, इन सारे क्वेश्चनों का आंसर भी बताऊँगा। तो चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है, शेरे पंजाब के नाम से किसको जाना जाता है? दोस्तों आपको बताना है कि शेरे पंजाब के नाम से किसको जाना जाता है। अभी मैं तीस क्वेश्चन डिस्कस कर लूँगा, उसके बाद इन सारे क्वेश्चनों का आंसर मैं बताऊँगा, अभी आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चंद्रमा पर उतरने वाला पहला मानव कौन था? नेक्स्ट है, मोहम्मद गौरी किस जगह का शासक था? नेक्स्ट है, अभिनव भारत के संगठनकर्ता कौन थे? नेक्स्ट है, पित्त किससे स्रावित होता है? नेक्स्ट है, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी पाई जाती है? नेक्स्ट है, प्रथम अंतरिक्ष में जाने वाला यात्री कौन था? दोस्तों आपको बता दूँ कि यदि आपको ऐसा लग रहा हो कि मैं बहुत तेज़ी से क्वेश्चन को आगे ले जा रहा हूँ, तो आप वीडियो के सेटिंग में जाके, यूट्यूब के सेटिंग में जाके वहाँ से स्पीड स्लो कर सकते हैं। और यदि किसी को लगता है कि स्पीड कम है तो वह वहीं से जाके स्पीड को अपने बढ़ा सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, कन्याकुमारी शहर किस राज्य में स्थित है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कबीर के गुरु कौन थे? नेक्स्ट है, भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? नेक्स्ट है, एफिल टावर कहाँ स्थित है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी है? नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह नंबर का, एड्स की जांच किस परीक्षण के द्वारा की जाती है?
नेक्स्ट है, विश्व युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में चंदन की लकड़ी का वन कहाँ पाया जाता है? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? नेक्स्ट है, गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन हैं? नेक्स्ट है, विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र कौन सा राष्ट्र है? नेक्स्ट है, दिल्ली के जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य का वर्णन किया गया है? क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य का वर्णन हुआ है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है? नेक्स्ट है, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में आपातकाल की अवधारणा किस देश से ली गई है? नेक्स्ट है, भारत की सबसे पुरानी गुफा कौन सी है? नेक्स्ट है, मानव नेत्र के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? नेक्स्ट है, पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करने में चंद्रमा को लगभग कितने दिन का समय लगता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र राज्य वह कौन सा है जो केसर का उत्पादन करता है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि लास्ट क्वेश्चन है। आपको बताना है भारत के राष्ट्रीय गान गाने का निर्धारित समय कितना है। जो भारत का राष्ट्रीय गान है जनगण मन, उसको गाने का निर्धारित समय कितना है, कितने मिनट में गाया जा सकता है, कितने सेकंड में गाया जा सकता है, ये आपको बताना है। अब दोस्तों, आप वन से लेके थर्टी क्वेश्चन तक सारे क्वेश्चन देख लिए। अब सारे क्वेश्चन का आंसर भी आप दे ही दिए होंगे। अब तीस क्वेश्चन में से जितना क्वेश्चन आप सही कर पाए हैं वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अब मैं चलता हूँ, इन्हीं सारे क्वेश्चनों को डिस्कस करूँगा आंसर के साथ में। फिर आप अपने क्वेश्चन की तुलना कर सकते हैं कि आप क्या आंसर दिए हैं और आंसर क्या है इसका।
दोस्तों, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था, शेरे पंजाब के नाम से किसको जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय को शेरे पंजाब के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा क्वेश्चन नंबर टू, चंद्रमा पर उतरने वाला पहला मानव कौन था? तो दोस्तों, नील आर्मस्ट्रांग। नील आर्मस्ट्रांग चंद्रमा पर उतरने वाला पहला मानव था। नेक्स्ट है, मोहम्मद गौरी किस जगह का शासक था? तो इसका आंसर हो जाएगा गजनी। दोस्तों, मोहम्मद गौरी गजनी का शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, अभिनव भारत के संगठनकर्ता कौन थे? तो दोस्तों, अभिनव भारत के संगठनकर्ता वी डी सावरकर थे, जो कि इनको विनायक वी डी का, वी डी सावरकर का पूरा नाम है विनायक दामोदर दास सावरकर। दोस्तों, इनका पूरा नाम था विनायक दामोदर सावरकर, जो कि इनको सब वीर सावरकर नाम से भी लोग बुलाते थे, जाने जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पित्त किससे स्रावित होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पित्त यकृत से स्रावित होता है। यकृत को दोस्तों आप मैं बता दूं कि इंग्लिश में इसको लीवर कहा जाता है, जो कि आप बोलचाल के भाषा में इसको जिगर, कलेजा, करेजा भी कहते हैं। बहुत लोगों को यह नहीं पता होता है कि यकृत को इंग्लिश में कंफ्यूज हो जाते हैं, हिंदी में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि यकृत को ही लीगर, लीवर भी कहा जाता है, जिगर भी कहा जाता है और कलेजा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी पाई जाती है? तो दोस्तों, मानव शरीर में जल की मात्रा पैंसठ से अस्सी परसेंट पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? नेक्स्ट क्वेश्चन था, प्रथम अंतरिक्ष में जाने वाला यात्री कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा कि प्रथम अंतरिक्ष में जाने वाला यात्री कौन था? तो यूरी गागरिन, जो कि रूस के थे, ये प्रथम अंतरिक्ष थे हमारे, जो प्रथम अंतरिक्ष यात्री थे जो हमारे अंतरिक्ष में गए हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था, कन्याकुमारी शहर किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों, तमिलनाडु राज्य में कन्याकुमारी शहर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, कबीर के गुरु कौन थे? दोस्तों, कबीर के गुरु रामानंद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर का क्वेश्चन था, भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल, जो कि हरियाणा में पड़ता है, तो करनाल में हमारा भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था, एफिल टावर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों एफिल टावर पेरिस में स्थित है, जो कि फ्रांस की राजधानी पेरिस है। फ्रांस की राजधानी पेरिस में एफिल टावर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी है? तो दोस्तों ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी सरस्वती है। नेक्स्ट है, एड्स की जांच किस परीक्षण के द्वारा की जाती है? दोस्तों एड्स की जांच एलिसा टेस्ट के द्वारा की जाती है। और एक क्वेश्चन यहाँ से और पूछ लिया जाता है कि वर्ल्ड एड्स डे, विश्व एड्स दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था हमारा? दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विश्व युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 12 अगस्त को विश्व युवा दिवस मनाया जाता है। यहीं से एक क्वेश्चन और बनता है कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों यदि पूछ ले कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है तो इसका आंसर चेंज हो जाएगा। इसका आंसर हो जाएगा एक जनवरी। दोस्तों सॉरी बारह जनवरी। आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय युवा दिवस की बात की जाए तो 12 जनवरी को मनाया जाता है, जो कि हमारे स्वामी विवेकानंद जी का बर्थडे है, बर्थडे है। उनके स्वामी विवेकानंद जी के जयंती के उपलक्ष्य में 12 जनवरी को दोस्तों राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और अगर विश्व युवा दिवस की बात की जाए तो ये 12 अगस्त हो जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में नेक्स्ट है हमारा, भारत में चंदन की लकड़ी के वन कहाँ पाए जाते हैं? तो दोस्तों नीलगिरी की पहाड़ियों में भारत, भारत के नीलगिरी पहाड़ियों में चंदन के लकड़ी के वन पाए जाते हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है कि नीलगिरी पहाड़ी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों नीलगिरी पहाड़ी भारत के पश्चिम घाट का एक पर्वतमाला है, जो कि तमिलनाडु राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? तो दोस्तों तीन संबंध है दो, यानी कि तीन लंबाई है और दो चौड़ाई है भारत के राष्ट्रीय ध्वज की। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक न्यूटन है। नेक्स्ट है, अट्ठारह सौ, ये अट्ठारह मिस्टेक से टाइप हो गया, गलती हो गई है, आपको इसको इग्नोर करके क्वेश्चन को देखते हैं। विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र कौन सा राष्ट्र है? दोस्तों विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र कौन सा राष्ट्र है, कौन सा देश है? तो वो नेपाल है, जो कि वो अपने आप को हिंदू राष्ट्र घोषित कर दिया है। नेक्स्ट है, दिल्ली के जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों जय सिंह ने दिल्ली के जंतर मंतर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य का वर्णन हुआ है? दोस्तों, भारतीय संविधान के भाग चार में मूल कर्तव्य का वर्णन हुआ है। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों, ये ध्यान रखना कि आरबीआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो मुंबई में आरबीआई का मुख्यालय स्थित है, जो कि आरबीआई का फुल फॉर्म होता है reserve bank of India. RBI का फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो कि इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ डे सात अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है? तो दोस्तों, भारतीय संविधान के भाग बीस में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद बल्लभ पंत सागर झील है, जो कि सतलज नदी पर स्थित है। इसको गोविंद सागर झील भी कहा जाता है, जो कि पंजाब में सतलज नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में आपातकाल की अवधारणा किस देश से ली गई है? तो दोस्तों, भारतीय संविधान में आपातकाल की अवधारणा जर्मनी देश से ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे पुरानी गुफा कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा भीमबेटका भारत की सबसे पुरानी गुफा है, जो कि दोस्तों भीमबेटका मध्य प्रदेश में एमपी में स्थित है। ये भी साथ में आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव नेत्र के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? क्वेश्चन ये पूछना चाह रहा है कि किसी चीज़ को आपको देखने के लिए कितना, मतलब कम से कम कितना दूरी होना चाहिए। ऐसा ना हो कि एकदम कोई आंख मिला के सटा दिया हो और पूछ रहा हो कि देख के बताओ। तो आपको देखने के लिए वो कम से कम दूरी जो होनी चाहिए वो 25 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। मतलब कि आप सामने हाथ कर रहे हैं और बिल्कुल आँख के पास ही सटा ले रहे हैं तो वो आपको दिखेगा नहीं, लेकिन आँख से कुछ दूरी पर जब ले जाएंगे तब वो चीज़ दिखने लग जाएगा, कुछ भी हो। तो वही ये पूछना चाह रहा है क्वेश्चन कि मानव नेत्र के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करने में चंद्रमा को लगभग कितने दिन का समय लगता है? दोस्तों, पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करने में चंद्रमा को लगभग सत्ताईस दशमलव आठ दिन का समय लगता है। मोस्ट Important question है। दोस्तों, मैं वही क्वेश्चन लेके आया हूँ जो बार बार रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं, अतः इन सारे क्वेश्चनों को सभी स्टूडेंट को अच्छे से अपने माइंड में रखना होगा, क्योंकि ये बहुत ही Important question है। नेक्स्ट है, भारत का एकमात्र राज्य वह कौन सा है जो केसर का उत्पादन करता है? तो दोस्तों, हमारा भारत का सबसे उत्तरी राज्य जो है जम्मू कश्मीर, वो हमारा जम्मू कश्मीर मात्र एक ऐसा राज्य है जो केसर का उत्पादन करता है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय गान गाने का निर्धारित समय कितना है? दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय गान गाने का निर्धारित समय बावन सेकेंड है। ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। कुछ और देख लेते हैं इस, इसी क्लास में। कुछ और भी दोस्तों, मैं इसी क्लास में एक एक्स्ट्रा प्रश्न लेके आया हूँ, जो कि इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था। मोस्ट Important question है कि स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और जिन लोगों को आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेंगे और जिन लोगों को नहीं पता है वो लोग कमेंट बॉक्स में जाएँगे तो वहाँ उनको इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा कमेंट में ही।